हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने legal चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और लेटेस्ट जजमेंट बताने वाला हूं। दोस्तों बहुत सारी चीजें होती है जिस तरफ हमारा ध्यान नहीं जाता और हम सोचते हैं कि इससे कुछ नहीं हो सकता, लेकिन बहुत छोटी-छोटी चीजों का भी कई बार कोर्ट में बहुत फर्क पड़ता है और आपको कोई अच्छा जजमेंट मिल जाता है। इसलिए छोटी बारीक सभी बातों का हमें ध्यान रखना बहुत ही आवश्यक होता है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो छोटी-छोटी बातों पर ही आधारित है और उन छोटी-छोटी बातों के आधार पर ही पति को रिलीफ मिला। तो दोस्तों इस वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा, वीडियो को मिस नहीं करना है, वीडियो आपके बहुत काम आएगा, लेटेस्ट जजमेंट है। और चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर ले ताकि फ्यूचर में भी जब भी इस प्रकार की लेटेस्ट अपडेट्स मैं आपके लिए लेके आऊं उसकी जानकारी आपको तुरंत मिले। दोस्तों इस मामले के फैक्ट ऐसे हैं कि husband और wife ने एक बच्चे को अडॉप्ट किया था, wife का बायोलॉजिकल चाइल्ड नहीं था और जब क्रॉस एग्जामिनेशन हुए तो वहां पर wife ने यह बात एडमिट कर ली कि उसने फिजिकल रिलेशन बनाने में अपने husband को कॉपरेट नहीं किया। दोस्तों इसीलिए मैं समझाता हूं, बहुत से लोग होते हैं जो इनिशियल स्टेज पे बिल्कुल इंपेशेंस हो जाते हैं, या तो वो चाहते हैं बस फटाफट सब कुछ हो जाए या वो चाहते हैं फटाफट सब कुछ मेरे फेवर में हो जाए। ऐसा नहीं होता। इसीलिए कहा जाता है कि थोड़ा वेट कीजिए, केस तो एक्चुअल में वहीं से शुरू होता है जहां से क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज आती है। तो क्रॉस एग्जामिनेशन की स्टेज पे सामने वाली पार्टी अगर कुछ भी गलत कह रही है या, या वकील अपने टैलेंट के आधार पर भी बहुत कुछ उससे निकलवा लेता है जो कि आपके काम आता है। लेकिन लोग क्या करते हैं, अधिकतर केसेज क्रॉस एग्जामिनेशन तक तो स्टेज ही नहीं आने देते, उससे पहले ही वो चीजें सॉर्ट आउट करना चाहते हैं और जल्दबाजी में कुछ ना कुछ गलत जरूर कर लेते हैं। अब दोस्तों ये एक स्टेब्लिश्ड लॉ है कि यदि कोई एक पार्टनर बिना किसी रीजन के, बिना किसी प्रॉब्लम के दूसरे पार्टनर को फिजिकल रिलेशन से मना करता है तो वो उस पर मेंटल क्रुएल्टी मानी जाएगी। तो एक तो कोर्ट ने ये आधार मान लिया मेंटल क्रुएल्टी का, और दूसरा ये माना कि wife को अच्छे तरीके से पता था कि उसकी मदर और उसके सिस्टर के अकाउंट में कुछ पैसा ट्रांसफर किया गया है और ये पैसा फैमिली प्रॉपर्टी को हस्तांतरित करने के लिए ट्रांसफर किया गया है, और wife ने ये बात फैमिली कोर्ट से छुपाई। और कोर्ट ने ये कहा कि wife के ऐसे एक्शन से पता चलता है कि वो अपने husband की संपत्ति और पैसे की तरफ ज्यादा कंसर्न्ड है और लव और कंपैशन जैसी कोई भी चीज अपने husband के प्रति नहीं है। और दोस्तों इस मामले में husband ने अपनी तरफ से divorce का केस फाइल किया था फैमिली कोर्ट में on the basis of cruelty and desertion, लेकिन फैमिली कोर्ट ने husband की जो पिटीशन थी उसको खारिज कर दी थी। इसके बाद जो husband है वो माननीय हाई कोर्ट में आया था। हाई कोर्ट ने सारी ऑब्जर्वेशन जो मैंने आपको बताई देखी और ये माना कि wife के जो एक्शंस हैं वो husband पर क्रुएल्टी है और इसके आधार पर husband को divorce की डिग्री ग्रांट कर दी गई। दोस्तों आप लोगों की हेल्प के लिए आपको इस जजमेंट का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप पूरे मामले को देख सकते हैं और समझ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.